Hello students, welcome back to our YouTube channel R N study success point. चलो बच्चों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel R N study success point पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज का वीडियो में जो हम लोग बात करने वाले क्लास नाइन्थ का साइंस सब्जेक्ट का worksheet number eight, class ninth का साइंस का worksheet नंबर एट के बारे में पढ़ने वाले हैं। Date twenty three seven two thousand twenty one का ये worksheet है और जो टॉपिक हमें दिया गया है वो है मोशन। मोशन के बारे में बताया, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक बात दे रखा है कि Reema and Seema were going to their village by train. Reema और सीमा दोनों जो है क्या है, गांव जा रही थी ट्रेन से। Reema asks a puzzle than both of them. Reema क्या है, पजल पूछती है दोनों से। We are moving well as soon moving, Seema said. We are moving away from the railway station but not moving with respect to each other. ये बोला। तो ये जो सीमा है वो क्या बोलती है कि हम लोग रेलवे स्टेशन के, we are moving from the railway station, हम लोग रेलवे स्टेशन से तो मूव कर रहे हैं लेकिन हम एक दूसरे के रिस्पेक्ट में जो है मूव मूव नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ से आता है मोशन के बारे में। देखो मोशन होता क्या है बच्चों, if the object change the position with reference to a stationary reference point, with reference respect to a stationary reference point, यानी कि किसी भी ऑब्जेक्ट का पोजीशन चेंज होगा, ठीक है, किसी भी ऑब्जेक्ट का पोजीशन चेंज होगा, ठीक है, किसी स्टेशनरी पॉइंट के रेफरेंस में, कोई भी जिसके रेफरेंस पॉइंट के बीच में, तब हम बोल सकते हैं कि ऑब्जेक्ट जो है क्या है, मोशन में होगा। जैसे यहाँ पे आप लोग देखें कि ऑब्जेक्ट जो था, जैसे कि ट्रेन था, उसका पोजीशन चेंज हो रहा था किसके कंपेयर में, रेलवे स्टेशन के कंपेयर में, तब वो क्या था, मोशन में था। आ रहा समझ में? लेकिन वही जो ये दोनों जो थी एक दूसरे सामने में बैठे थी, ये दोनों को किसी के रेफरेंस में किसी का पोजीशन चेंज नहीं हो रहा था, तो ये क्या था, रेस्ट में थी, इसीलिए दोनों, ठीक है। तो I hope कि जो मोशन का कॉन्सेप्ट था आपको समझ में आया होगा। यहाँ से आपको फिर बताया गया है टाइप्स ऑफ मोशन। मोशन कितने प्रकार का होता है, rectilinear motion, circular motion, periodic motion, oscillatory motion, ये चार तरह का मोशन है। रेक्टिलीनियर मोशन क्या होता है बच्चों, जब motion in a straight line, यानी कि जब कोई भी वस्तु एक सीधी गति में गमन करेगा, यानी कि सीधी लाइन में ट्रैवल करेगा, तो हम बोल सकते हैं वो क्या है, रेक्टिलीनियर मोशन है। जैसे moving of vehicles on a straight line, गाड़ी एक सीधी सड़क पे जा रही है, फ्लाई जो अब प्लेन जो है आकाश में सीधे एकदम उड़ रहा है, चल रहा है, तो क्या है, रेक्टिलीनियर मोशन होगा। Motion of circul-, circular path और सर्कुलर मोशन। अब जो सर्कुलर पाथ पे, जैसे इस तरह से आप लोग देख पा रहे हैं, एक सर्कुलर पाथ पे जो झूला है बहुत बड़ा सा घूम रहा है, ठीक है, यही है एक जेंट ऑफ व्हील, बहुत बड़ा झूला जो है, तो ये क्या है, सर्कुलर मोशन। जैसे पंखे की जो ब्लेड है वो पंखे है, वो ये घूमता रहता है फिक्स पाथ पे, तो ये क्या है, सर्कुलर मोशन है। उसके बाद था पीरियोडिक मोशन, ठीक है, आ, यानी कि देखो यहाँ पे बोला to and fro motion means oscillatory motion. To and fro मतलब पहले पीछे गया फिर पीछे से आगे आया, इस तरह से, तो यही होता है टू एंड फ्रो मोशन। इसी को हम लोग ऑसिलेशन ऑसिलेटरी मोशन बोलते हैं। एग्जाम्पल क्लॉक ऑफ पेंडुलम, घड़ी का पेंडुलम जो लगाता है ऐसे होता है ना, इस तरह से, पहले ये इधर गया, ठीक है, फिर वापस इधर से इधर आया, ठीक है, इस तरह से चलते रहेगा।
ओके स्टूडेंट्स, आप पीरियोडिक मोशन देखो क्या था। पीरियोडिक मोशन क्या है आगे कि when object repeat its motion continuously on a definite path after a definite interval of time, यानी कि उसी कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो वही मोशन को रिपीट करेगा एक फिक्स समय के बाद, फिक्स इंटरवल समय अंतराल के बाद, तो such motion is called periodic motion. यानी कि जो भी सर्कुलर और ऑसिलेटरी मोशन है इसी को हम पीरियोडिक मोशन बोल सकते हैं। कैसे? क्योंकि ये भी देखो फिक्स इंटरवल के बाद यही पाथ बार बार ट्रैवल करेगा, बार बार यही, और सर्कुलर मोशन भी यही है, फिक्स इंटरवल के बाद यही करेगा। तो ये these are दोनों को हम लोग क्या बोल सकते हैं? पीरियोडिक मोशन बोल सकते हैं। अब डिस्टेंस क्या था? तो it is the actual length of move by object between two reference point, मतलब रेफरेंस हो गया इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच में जो भी ऑब्जेक्ट कोई भी वस्तु वास्तविक दूरी जो भी तय किया, जैसे एक कार यहाँ से चला यहाँ तक आया मान लो, तो कितना दूरी कवर किया? दस किलोमीटर। तो हम बोल सकते हैं कि ए और बी के बीच में दस किलोमीटर है, यानी कि जो ऑब्जेक्ट है वो दस किलोमीटर को दूरी कवर किया। ओके स्टूडेंट्स, तो I hope कि देखो समझ में आ गया होगा। आगे जो था प्रश्न बच्चों आज का ये है क्वेश्चन worksheet का कि name any three types of motion, give two example of each. तीन तरह का आपको मोशन के बारे में बताना और हर एक का कम से कम दो दो एग्जाम्पल देना है। ये बोला किस कंडीशन में डिस्टेंस जो है ऑब्जेक्ट का ट्रैवल होगा वो जीरो होगा, यानी कि ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस जीरो किस कंडीशन में होगा। ये बोला कि you your school is two kilometre away from the home, if you go every day to school how much distance will you cover in five days. ये बोला आपका यहाँ पे घर है और ये क्या है, स्कूल है, तो घर से स्कूल की दूरी कितना है, दो किलोमीटर है। आप डेली स्कूल जाते हैं तो पाँच दिन में कितना दूरी कवर करेंगे? तो बता बच्चों स्कूल कैसे जाओगे, दो किलोमीटर जाओगे और फिर वापस भी तो आओगे दो किलोमीटर, तो मतलब एक दिन में आप लोग कितना दूरी कवर कर रहे हैं, चार किलोमीटर। तो फिर पाँच दिन में कितना करेंगे, फाइव फोर या ट्वेंटी किलोमीटर। नीचे हम करके बता भी रखें, ठीक है, आप लोग समझना। ये बोला earth is continuously moving and rotating, लग, अर्थ लगातार घूमते रहता है और मूव करते रहता है। So does it means that tree on the earth are also moving. इसका मतलब जो पेड़ है वो भी मूव करते रहेगा। वाई और why not, क्यों मूव कर रहा होगा और क्यों नहीं कर रहा होगा, दोनों के बारे में बताना। ये हम बिल्कुल एक एग्जाम्पल लेंगे वही रेलवे वाला एग्जाम्पल से, ठीक है। अब आंसर आज का worksheet का कर रहे हैं। पहले तीन तरह का मोशन क्या होगा, रेक्टिलिनियर मोशन, यानी कि जो सीधा ट्रैवल करेगा, यानी कि moving vehicle on a straight line, the motion of plane in the sky, दो दो एग्जाम्पल भी था। दूसरा मोशन था circular motion, example like a giant of wheel, मतलब वो जो झूला का बहुत बड़ा था वो पहिया जो घूमता है। Ceiling fan blades rotating around the hub, अपने हब पे मूव करते रहता है। दो एग्जाम्पल हो गया सर्कुलर मोशन का। ऑसिलेटरी मोशन का दो example, clock pendulum, vibrating string of musical instrument, ठीक है, ये एग्जाम्पल हो गया ऑसिलेटरी मोशन का। ओके स्टूडेंट्स, नाउ अब हम बात करेंगे, अब हम देखेंगे in which condition distance travel by object is zero, यानी कि किस कंडीशन में जो किसी भी वस्तु का जो डिस्टेंस होगा वो जीरो होगा। तो जीरो कब होगा, जैसे एक ऑब्जेक्ट यही है, हम देखें दस बजे यही था, फिर हम देखें दस बज के दस मिनट में टेन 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 पे यही था, टेन टेन पे हम देखें फिर भी यही है, टेन ट्वेंटी पे देखेंगे यही है, ग्यारह बजे भी देखेंगे यही है, तभी तो इसका डिस्टेंस कवर जीरो होगा। यानी कि जब ऑब्जेक्ट रेस्ट पोजीशन में होगा तो उसका डिस्टेंस जीरो होगा। When the object is in the rest then the distance covered by object is zero. Okay students, हमें यही बताना था। थर्ड क्वेश्चन जो था, देखो अभी हम थर्ड क्वेश्चन तो आपको हम समझा भी दिए थे कि एक योर स्कूल जो दो किलोमीटर है, जैसे स्कूल यहाँ था यहाँ से यहाँ तक, तो डिस्टेंस एक दिन में आप लोग कितना दूरी कवर करोगे, दो किलोमीटर जाओगे दो किलोमीटर आओगे, ठीक है। तो distance cover in one day equal to two into two यानी कि four kilometre, distance covered in five days यानी कि five into four twenty kilometre. Okay students, clear और नॉट क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा है, जल्दी से बताना आप लोग, ठीक है। अब ये बोला earth is continuously moving and rotating, ये क्वेश्चन बताए देते कि लगातार वो मूव करते रहता है, रोटेट भी करता है। तो इसका मतलब ये हुआ जो ट्रीज है ऑन द अर्थ, पेड़ जो है पृथ्वी पे वो भी मूव करेगा, क्यों मूव करेगा और क्यों नहीं करेगा। तो हमें देखो कोई भी चीज़ मूव कर रहा है यानी मोशन में है या नहीं, उसके लिए हम किसके एक रेफरेंस पॉइंट को देखना पड़ेगा, एक रेफरेंस पॉइंट को देखना पड़ेगा किसके कंपेयर में हम देख रहे हैं कि वो मोशन में है या नहीं। तो in the reference of the earth, यानी कि हम अर्थ के रेफरेंस में देखेंगे तो the trees are not moving, जो पेड़ है वो नहीं मूव कर रहा because, क्यों, क्योंकि in the reference of earth there is the no position change in of the trees, यानी कि पृथ्वी के कंपेयर में, अर्थ के कंपेयर में पेड़ के पोजीशन में कोई बदलाव नहीं आ रहा है। अगर जो यही देखे the reference of the sun, यानी कि सन के रेफरेंस में देखते हैं ट्री आर मूविंग, तो पेड़ जो है वो मूव कर रहा है because the position of tree are change with the reference to the sun. Sun के रेफरेंस में पेड़ का पोजीशन क्या, क्योंकि अब सन के रेफरेंस में तो पृथ्वी घूम रहा है, पृथ्वी घूम रहा है तो पेड़ भी घूम रहा है। जैसे आप पेड़, आप थे, आप जो है ट्रेन पे बैठे हैं तो ट्रेन चल रहा था, लेकिन आप जो है बाहर स्टेशन के कंपेयर में यहाँ पे देख रहे थे ना कि एक एग्जांपल बताया था, यानी कि आप ट्रेन के अंदर बैठे हैं तो क्या होगा, आप मोशन में होगे, लेकिन आपके जो सामने वाले बैठा है उसके रिस्पेक्ट में क्या है, आप क्या होगा, रेस्ट में होगा। तो इस तरह से मोशन और रेस्ट को डिफाइन कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, और इसी के साथ आज का worksheet का जो क्वेश्चन था वो भी कंप्लीट होता है, और I hope कि आज का सेशन आपका काफ़ी अच्छा रहा होगा और आप लोग चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से समझे होंगे। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, जब तक आप लोग घर पे सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।